Hello guys, आज की वीडियो बेस्ट है एडवांस English Sentences पर, जिन्हें सीखकर आप अपनी डे टू डे लाइफ की इंग्लिश को और ज़्यादा इम्प्रूव कर पाएंगे, प्लस अपनी कम्युनिकेशन स्किल को और ज़्यादा इम्प्रूव कर पाएंगे। तो गाइस, आज के इस वीडियो में मैंने कुछ इंटरेस्टिंग सेंटेंसेस को कवर किया है, जिन्हें सीखकर आप अपनी इंग्लिश को और ज़्यादा इम्प्रूव कर पाएंगे। चलिए कुछ सेंटेंसेस देखते हैं। आपके दिमाग में भूसा भरा हुआ है, अति हर चीज़ की बुरी होती है, समय हर जख्म को भर देता है, मेरा भाग्य ही खराब है, एंड मोर। गाइस, इन सभी सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करते हैं, इन्हें इंग्लिश में कैसे बोलते हैं, आज के इस वीडियो में सीखेंगे। वीडियो को एंड तक वॉच करिएगा। गाइस, हमारा फर्स्ट सेंटेंस है, अति हर चीज़ की बुरी होती है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे excess of everything is bad. Excess of everything is bad. समय हर जख्म को भर देता है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे time heals everything. Time heals everything. Next, ऐसे ही अच्छे काम करते रहो। Keep up the good work. Keep up the good work. अपने आप को संभालो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे ब्रेस योरसेल्फ या control yourself. Brace yourself, control yourself. पता करके तुम्हें बताता हूँ। इससे हम इंग्लिश में बोलेंगे let me get back to you. Let me get back to you. पता करके तुम्हें बताता हूँ। Let me get back to you. मुझे ध्यान से देखने दो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे let me look into it. Let me look into it. मुझे ध्यान से देखने दो। Let me look into it. मेरा भाग्य ही खराब है। अक्सर हम ऐसा बोलते हैं, मेरा भाग्य ही खराब है। I am down on my luck. I am down on my luck. मेरा भाग्य ही खराब है। आपके दिमाग में भूसा भरा हुआ है। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे your head is full of kelp. Your head is full of kelp. तुम माफ़ी के लायक नहीं हो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे you don't deserve forgiveness. You don't deserve forgiveness. कुछ तो गड़बड़ है। There is something fishy. There is something fishy. Guys, video कैसी लगी? अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इस तरह और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, सेंटेंसेस के साथ। तब तक के लिए बाय। Thanks for watching.